परंतू मैं आपको इसमन दिलाना चाहता हूँ जिसके पास पुत्र नहीं है। उसके पास जीवन नहीं है। यह कटोर बात है। और सत्य है। भारतियों दर्शन में लेखा है ब्रह्म सत्या, जगत मित्या, परमेश्वर सत्य। शब्दोशब्दक्षर-्प्रम-ब्रम्मः शब्दोशब्दक्षर-प्रम-सत्या वह परमेश्वर जिसके मूंज़ से अच्छन निकलता हैं वह सत्त है अटल है सनातन है और सब प्रानियों के लिए कि परमेश्वर किसी काफष पद करता वह चेहरा नहीं अच्छे कपड़े पेने हैं सुन्दर लग रहे हो धनवान हो बड़े घ्यानी हो कहां से आयो जपान से आयो अच्छा अच्छा यहां बैचो ऐसा नहीं है तुम गरीब हो रिक्षा चलाते हो चलो दर बैठो उसका द्वार सब प्राणियों के लिए खुला है हर भश्षा के लोगों के लिए उसका संदेश सारी प्रत्वी के लिए है और उसका संदेश स्पस्ट है clear है no doubt no confusion जिसके पास पुत्र है उसके पास जीवन है और जिसके पास पुत्र नहीं है वो जीवन को नहीं देखेगा चाहिए आप कोई भी हो आप ज्यानी हो आप अधिकारी हो आप राजा हो आप संसार के सबसे धनवान विखती हो अगर आपके पास प्रभु येश्यू नहीं है आप उस अनन्त काल के जीवन में प्रवेश नहीं कर सकते सुन लीजे चाहे आप इस पंडाल में उपस्तित हो या इस वीडियो के माद्यम से इस संदेश को आप कभी बाद में सुने अगर आपके पास प्रमिश्य का पुत्र येश्यू नहीं है आप जीवन को नहीं देखेंगे ये आपके लिए अंत होगा लेकिन हमारे पास एक आशा है कि जिसके पास प्रमिश्य का पुत्र अर्थात येश्यू मसीय है उसके लिए जीवन होगा मेरे प्रियों इस रहस्य को मैं आज आपके साथ साजा करूँगा इसका अर्थ क्या है इसका भाव क्या है इसके पीछे कौन सा रहस्य छिपा है कि जिसके पास प्रमिश्य का पुत्र है उसके पास जीवन होगा मेरे प्रियों आप दो परश्टितियों पर दस्टी कीजिए दो महत्पूर्ट चीजों पर अपना ध्यान आकरश्ट कीजिए इससे कोई परट नहीं पड़ता कि अगर आपको बाइबिल का बहुत अधिक ज्यान नहीं है तो भी कोई बात नहीं दो चीजें आपको समझनी है सधरन चीजें आपको समझनी है और वो क्या है पहली चीज जो आपको जानी है कि परमेश्वर सामर्ति है सर्व ग्यानी है अठल और अगम में है ये परमेश्वर के बारे में है उस संसार को अपनी बुद्धी से अपने शब्दों से बना दिया वो प्रतापी परमेश्वर है उसके आगे कोई खड़ा नहीं हो सकता कोई उससे बहस के बहस करके लड़के युद्ध करके परमेशोर से जीत नहीं सकता क्या कोई परमेशोर का सामना कर सकता है इससे कोई फरक ने पड़ता आप किस जाती के हैं समाज के हैं और आपके पास कितनी ताकत है कितनी तोप है टैंकर हैं आपके पास कितने बंब हैं, कितने हत्यार हैं आप फरमेश्य का सामना नहीं कर सकते उसका प्रताप इतना भयंकर है कि अगर वो सूर्य के प्रकाश को भी थोड़ा बढ़ा दे तो आप जलकर मर जाएंगे उसे कुछ करने की जरूती नहीं होगी He will just order this sun इस सूर्य से कहेगा भया पचास डिग्री आगे बढ़ो अभी टेंपरेचर क्या है शायद 34 तो होगा, 35 तो होगा 30 प्लस होगा तरमेश्य को कोई शस्त्र नहीं उठाना आपको मारने के लिए कोई शस्त्र नहीं उठाना उससे बस इतना कहना है सूर्य पचास डिग्री आगे बढ़ो बस और सारी सल्तनत आपकी बुद्धी, आपकी योगताएं आपकी हत्यार, आपका वैभव आपकी ताकत, शमताएं सब नस्ठ हो जाएंगी ये सूर्य आपको खा जाएगा इतना पृतापी परमेश्वर है इतना समर्ती परमेश्वर है इसलिए राजा दाओद कहता है I put my trust in Yehova God मैं अपना सारा ध्यान सारा बरोसा उस परमेश्वर पर लगा वो राजा है लेकिन Yehova को अपना राजा मानता है अब समझने में क्या कह रहा हूँ हम परमेश्व के बारे में बात कर रहे है We are talking about God first वो पृतापी जयवन्त सामर्ती परमेश्वर है जरा करपना कीजिए उसके बारे में उसके कह देने से प्रमान डस्तुत्य में आ जाता है आप बन जाते हैं पशुपक्षी बन जाते हैं परतापी परमेश्वर है दूसरी बात पहली बात परमेश्व के बारे में दूसरी बात मनुष्य के बारे में दो चीज़ें आपको जान दी है सारा रहस्य आपको समझ में आ जाएगा मनुष्य क्या है क्या है मनुष्य अगर आप इसे दार्शनिक दिस्ट्री से देखें फिलासिफिकल दार्शनिक तो मनश्य इस प्रत्वी पर ब्रमान में कीड़े के समाने कुछ नहीं क्या आपके अंदर कोई सामर्थ है अगर कोई सोचता है कि मैं बुद्धिमान हूँ तो वो मूर्ख है अगर कोई सोचता है कि मैं महान हूँ तो कितने महान लोगों की कब्र जो है वो हमारे हिंदोस्तान में है मैं विश्यू की बात ही नहीं कर रहा सिर्ब हिंदोस्तान की बात कर रहा हूँ सारे महान लोग कहां चले गए बड़े-बड़े समराट कहां चले गए लोग उनकी आगे गिरते दंडवत करते आज वो लोग कहा है मनुष्य कुछ नहीं मात्र मिट्टी है परमेश्य प्रतापी जैवन्त सदा के लिए और मनुष्य कमजोर पापी है लेकिन एक अद्बुत रहिस बाइबिल में लिखा है बड़ा अद्बुत रहिस है यहुन्ना पंद्रा पंद्रा में वो प्रतापी जैवन्त विराट अगम में परमेश्य क्या कहता है आपको कहता है तुम मेरे मित्रो क्या कहता है आप हो सकते हैं मित्र किसी के परमेश्य की क्या वो प्रितापी और जैवंत परमेश्वर और आप कमजोर तुछ कीले समान क्या कभी हमारे बीच कोई मितरता हो सकती है नहीं हो सकती लेकिन अगर ये हुआ है परमेश्वर के अवचन है तो इसके पीछे कोई सिधान्त होगा Luke of John chapter 15 verse 15 says you are my friend how can be a man, a mortal man, be a friend with immortal God एक कमजोर प्राणी परमेश्वर को मितर कैसे हो सकता है there is secret, there is mystery, एक रहस्य है लुका उसका पंदरा अध्याय और उसके बीस पत को पड़ी है तब ओ उटकर अपने पिता के पास चला ओ अभी दूर ही था कि उसके पिता ने उसे देखकर तरस खाया और दोड़कर उसे गले लगाया और बहुत चुमा देखिए, सीखिए पवित्र शास्त्र बाईविल में दो महत्पून शब्द हैं जिस तरह सिक्के के दो पहलू होते हैं इस तरह दो महत्पून शब्द हैं, विचार हैं पहला विचार है पुनरुथान आप कल्पना कीजिए कि अगर बाईविल के अंदर सारी सुन्दर कहानिया होती और सिध्धान्त लिखे होते हैं येश्यू ने ये किया, येश्यू ने वो किया, यहां गए, वहां गए लेकिन अगर पुनरुथान शब्द बाईविल में नहीं होता तो हमारी आशा क्या होती हैं? कोई आशा होती हमारी भक्ती का कोई लक्ष होता, कोई कारण होता हम सब अपने अपरादों में, अपने धर्म, अपने पापों में मर जाते और सब कुछ खताब हो जाता परंतु पुनरुथान शब्द, the word resurrection is the most powerful word in the Bible लेकिन आज हम उस पर बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे उसके विशे में आप जानते हैं और जो दूसरा शब्द है जो आपको परमेश्वर के निकट ले आता है या कहें कि परमेश्वर हमारे निकट आता है वो शब्द हैं, तरस, the compassion अगर पविश्वर शास्त्र बाइबल में ये शब्द ना हो तरस शब्द ना हो तो आप परमेश्वर के अराधना नहीं कर सकते आप उसके गीत नहीं का सकते आप उसके निकट नहीं आ सकते आप उसके जान नहीं सकते आप उसकी भक्ती नहीं कर सकते there is no hope if there is no compassion in the Bible if there is no compassion there is no hope बड़ा रहसमे शब्द है यह बहुत रहसमे शब्द कि उस्पटा ने अपनी पुत्र के ऊपर तरस खाया पिता धन्वाने अभी भी धन्वाने पैसा देने के बाद भी ले गया बेटा कोई बात नहीं अभी भी पिता धन्वाने अभी भी पिता सामर्ती है अभी भी पिता राज महल के अंदर रहता है अभी भी पिता के साथ बहुत से करमचारी काम करते हैं अभी भी पिता का जो वैवव हैं वो खतम नहीं हुआ अभी पिता का जो शौर है वो बाकी है खतम किसका हुआ शौर किसका खतम हुआ पैसा किसका खतम हुआ प्राण किसका हुआ पुत्र का भाई की पुत्र ने अपने पिता से वो शौर वो अधिकार पन लिया और रफा रफा हो गया भाग गया निकल पड़ा लेकिन जब उसका सब कुछ नस्ट हो गया उसके पिता ने देखा कि वो वापस आ रहा है याद रखिएगा मेरी बात अगर कोई सामर्थी व्यक्ती तरस से भरा है यह बहुत बड़ा रहस है if a mighty man any mighty man any powerful man if he is having a compassion heart you know heart of compassion it's a mystery क्योंकि जब सामर्थ होती है जब वैभव होता है ग्यान होता है सामर्थ होती है तो तरस जो है वो जीवन से हट जाता है चला जाता है और इसका उधारन आपको देखने को मिलेगा समाज में किसी बड़े मंत्री अधिकारी के पास जाई है वो आपको बाहर कड़ा रखेगा क्या काम है क्यों आए हो चलो बाहर निकलो इसलिए क्योंकि तुम सामर्थ हो तुम राजगदी पर बैठे हो तुम धनवान हो ग्यानवान हो इससे तुम अपने आपको सामर्थ कहते हो पर तुम जो गरीब है कमजोर है वो तुमारे दर्वाजे पर आया है साहिता मागने के लिए तुम उसकी साहिता नहीं करते इसलिए ये बड़ा मिस्ट्रिफुल कॉम्बिनेशन है एक विक्ति सामर्थी भी हो और तरस से बरा हुआ हो उसका हिद्धे तरस से बरा हुआ हो ये बड़ा रहस है ये नहीं हो सकता बहुत कम लोग ऐसे हैं हमारे भारतिये इत्यास में हिस्ट्री में एक विक्ति हुए टॉक्टर एपी जी अबदुलकलाम कितने लोग जानते हैं उनका नाम हमारे देश के रास्ट पती थे He was most powerful man in this nation रास्ट पती बट यत with lot of love and compassion जब मेरी मुलाकात टॉक्टर एपी जी अबदुलकलाम जी से हुई हम आमने सामने थे मैंने का सर मुझे आपसे बात करनी है I need your time अब जानते हैं उन्हें ने क्या कहा You are welcome आपकर स्वागत है मैंने कुछ समय लिया और उन्हें प्रभु येश्यु मसी के बारे में बताया I shared gospel with Dr. A.P. जबदुलकलाम और जब प्राथना की बारी आई मैंने का मैं आपके लिए प्राथना करना चाहता हूँ Can I pray for you? वो अपनी सीट पर से खड़े हो गए अपनी सीट पर से उठ गए वो आप प्राथना कर सकते हैं मैं खड़ा हूँ जो नाम आपने लिया जिस नाम से आप प्राथना करना चाहते हैं You are powerful Yet full of compassion and love ये केवल परमेश्वर का सुभाव है मेरे प्रियों मैंने आपको याद दिलाया कि परमेश्वर कितना प्रतापी है कितना सामर्ती है उसके बोल देने से सब कुछ हो जाता है लेकिन हम क्या देखते हैं What we learn from the word of God अगर वो अपनी दया का अपने अनुग्रह का अपने प्रेम का अपने तरस का हाथ हाटा ले एक भी प्रानी इस प्रत्वी पर एक मिनट के लिए जीवित नहीं रह सकता इसलिए हम पढ़ेंगे विलाप गीद विलाप गीद उसका तीसरा अध्या है और 22 और 23 हम मिट नहीं गए या यहुआ के महाकरुणा का फल है हम मिट नहीं गए यह परमेश्वर की महाखरुणा का फल है आके पढ़े क्योंकि उसके दया अमन है प्रति भौर वो नई होती रहती है अलेलुया उसका जो तरस है उसका तरस एक दिन के लिए एक हफ्ते के लिए नहीं है उसका तरस सारी मानव जाती के लिए प्रते एक दिन नया हो जाता है सारी मानव जाती के लिए उसका तरस हमेशा के लिए इसी वचन कहता है कि हम मिट नहीं गए यहुवा की महा करुणा है हाई कंपेशन मेरे प्रियों मुझे नहीं मालूम कि आपने अपनी जिन्दगी में कभी तरस को अनुभव किया है हो सकता है आपने किसी पर तरस किया हो वो एक अलग विशे है that you moved with compassion for someone that's a different thing but my question have you felt compassion in your life क्या आपने कभी तरस को अनुभव किया किसी ने आप पर तरस किया हो do you remember any story आपको वो कोई कहानी याद है मुझे अपने जीवन के कहानी याद है जब मैं college student था year 2001, 23 साल पहले तो मुझे bus में यात्रा करनी होती थी अपने शहर से जहां मैं रहता था वहां से मेरे college के लिए bus की यात्रा होती थी और मुझे याद है उस bus का जो ticket हुआ करता था वो 13 रुपे यार था 13 रुपी तेरा रुपे प्रते एक दिन और एक दिन जब मैं bus में था जब conductor मेरे पास में आया उसने का ticket तो मैंने अपनी जेब में हाथ डाला और मैंने पाया कि मेरा purse मेरी जेब में नहीं है मेरा जो wallet है मैं अपने घर पर भूल गया हूँ और मुझे बड़ी निराशा हुए उस conductor ने मुझे कहा कि अगर आप आगे यात्रा करना चाहते हैं तो आपको 13 रुपे देने होगे नहीं तो आप यहीं उतर जाएए यह highway था गर्मी के दिन थे मई जून का महीना था लू चल रही थी कर्मी हवा चल रही थी और अंतता मुझे बस से नीचे उधर ना पड़ा मेरा हिर्दे टूट गया मेरे मन में दुख मैं कह सकता हूँ कि एक निराशा एक अपमान मेरे हिर्दे में आया कि अरे मैं यातरा नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास 13 रुपे नहीं है 13 रुपे होगी तो यातरा होगी वो बस थोड़ी दूर आगे गई लगबख 100-500 मीटर आगे गई और रुख गई और उसमें से एक विक्ती ने दर्वाजे पर खड़े उकर मुझे कहा इधर आओ, जल्दी आओ, दौड़ कर आओ मुझे लगा कि मैं अपना बर्स में कोई समान भूल गया हो और मैं दौड़ कर गया और उस विक्ती ने मेरे कंदे पर हाथ रख़ और कहा चुंता मत करो, उपर आओ, मैं तुम्हारे लिए तेरा रुपे दूँगा और अपनी जुन्दगी में पहली बार मैंने तरस को पने उपर अनुभव किया कि किसी विक्ती के हिर्दे में मेरे लिए दया आ गई तरस आ गया और उसनी मेरा दाम, मेरा मूल चुकाया और मेरी यात्रा पूरी कराई उसमें गूगल पे, या जी पे, या फोन पे ये सब नहीं हुआ करता था अगर होता तो मैं इनिश्यत उसको वो तेरा रुपे वापस करता लेकिन पूरे मार्ग में उसे देखता रहा और जब मैं मेरा कॉलेज आया, मैंने उसको धन्यवाद कहा और मैंने कहा अगर कभी हमारी मुलाकात होगी तो मैं इस तेरा रुपे को याद रखूँगा और मैं वहाँ से चला गया आज 24 साल बाद मैं आपको वो कहानी बता रहा हूँ क्योंकि उस घटना ने मेरे हिर्दे में तरस को अनुभव करने के लिए किस्थान दिया क्या आपने अपने जीवन में कभी कोई तरस अनुभव किया है कि जब आप संकट में थे आप कटनाई में थे आप चनौती में थे आप तकलीफों में थे किसी ने हाथ बढ़ा कर आपकी सहायता की हो और आपको संकट से निकाला हो कई बार हम सोचते हैं हम दूसरों को कंपेशन अपना दिखा सकते हैं लेकिन मैं याद दिलाता चाहता हूँ कि जब तक आप दया को अनुभव नहीं करेंगे मजा नहीं आएगा जिन्दखी में एक बार तरस को अनुभव करके देखिए कि कोई आप पर तरस करे आप कमजोर हो दुखी हो वोट द बाइबल से परमेश्वर क्या कहता है हम मिट नहीं गए क्यों क्योंकि ये परमेश्वर की महा खरुना है लिखाए ये उसका फल है क्योंकि उसकी दया जो है वो अमर है और प्रतेक दिन ये दया जो है वो नई हो जाते है क्या बात है क्या बचन है कितना कितना सुन्दर वच्छन निखाई अगर ये तरस शब्द बाइबिल के इंदर ना हो तो आप परमेश्च के साथ संगती नहीं कर सकते हैं आप जानते हैं हम बाइबिल में बहुत सी ऐसी गटनाओं को देखते हैं अगर आप मर्कुस उसका पहला द्या बुक अफ मार्क चेप्टर वान वर्स फॉर्टी बन देखिए पढ़िये उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उसे चुकर कहा मैं चाहता हूँ तू सुथ हो जा एक कोड ही यह शुमसी के पास में आया बड़ी खतरनाक बिमारी है कोड क्योंकि निशित कोड है कैसी बिमारी है जुना केवल आपको तकलीफ, शारिरिक तकलीफ देती है लेगिन यह आपको मानसिक पीड़ा भी देती है क्योंकि समाज, लोग आपको त्याग देते है अगर आपके पेट में दर्द है, कमर में दर्द है एक्सिडेंट हो गया, सर फूट गया, टांग तूट गई तो आपके रिष्ठिदार, आपके दोस्त आपको हस्पिटल पहुचा देंगे आपको ऐसा कंदे पे हाथ रखे करेंगे, चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा, हम आपके साथ है लेकिन कोड एक ऐसी बिमारी है, अगर किसी विक्ति के शरीर में कोड हो जाता है तो उसके प्रियजन भी उसको छोड़ देते है समाज उससे बात करना बंद कर देता है, पडोसी उस घर का खाना भी नहीं खाएंगे अगर किसी घर में कोई कोड़ी वेखती है तो उसके पडोसी और आसपास के लोग उससे दूरी बना लेंगे बाबा उस वेखती को कोड़ है कितनी खतनाक बिमारी है जो आपके शरीर, आपकी आत्मा, आपके मन, आपके विश्वास को सब कुछ को खतन कर देती है और कलपना कीज़े कि एक कोड़ी येश्व मसी के पास में आया वो कहीं और जाही नहीं सकता था समाज में उसे कोई सिमकान नहीं कर सकता था कोई उसे अपने पास नहीं बैठा सकता था और वो कोड़ी येश्व मसी के पास में आया and he knelt before Jesus उसने अपने घुटने येश्यू के सामने ठिका है उसके आखों में आसुआ है उसका भविश्य अंदकार में उसके आगे कोई आश्या नहीं है कोई आश्या नहीं no hope no medicines कोई दवाई नहीं है कोई सरजरी नहीं है कोई लोग नहीं है कोई नहीं है उसके आसपास वो अकेला दुखी, भूका, प्यासा शायद अच्छा भोजन भी ना हो पीने के लिए पानी भी ना हो कितनी तकलीफ में होगा और वो येश्यू के पास में आता गुटने टिकाता और आप जानते है वो येश्यू के आखों में देखकर रोता हुआ कहता होग famous प्रभु मुझपर दयाग मुझपर दयाग येश्यू ने क्या किया और येश्यू ने क्या कहा परदिए दुबरा पढ़िये इस वजन को दुबरा पढ़िये 141 को पढ़े उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया उस पर तरस खाया और उसको हाथ लगाया चुआ बाबा रुकिए सुनिए मुर्दा जा रहा है येश्व मसी ने कहा मुर्दा उठ और वो मुर्दा उठ गया वचन के दुआरा सुबेदार एक विक्ती सुबेदार था वो आया बोला मेरा सेवक मर रहा है घर पर तु यहीं से वचन बोल दे वो जिन्दा हो जाएगा प्रभू ने वहीं से वचन बोल दिया वो ठीक हो गया दुश्टात्माई बिमारिया येश्व बोलते हैं और लोग चंगे हो जाते लेकिन इस जगा पर इस जगा पर भाई बिल कहती है उसने कोड़ी को अपना हाथ बढ़ा कर छुआ पता नहीं इस से पहले और कितने सालों हो गए होंगे किसी दिखती ने उस कोड़ी को छुआ भी नहीं होगा उसके कंदेपर हाथी नहीं रखा होगा उसको पृये नहीं जाना होगा उसको प्रेम कानुभव नहीं किया होगा यह शु मसी ने अपना हाथ बढ़ा कर वाई बील कहती है उस बततरस खाया उससे चुआ और आगे क्या लिखाये उससे चुआ कर कहा मैं चाहता हूँ तू सुध हो जा और आगे और तू कोट जाता रहा और वो सुध हो परमेश्वर का तरस है He who has passion has a life He who does not have the compassion of Jesus has no life जिसके पास पुत्र है और तात जिसके पास परमेश्वर का तरस है उसके पास जीवन है अगर आपके पास परमेश्व के पुत्र प्रभयेश्वमसी का तरस है If you receive His compassion अगर आप उसके उसका तरस मांग ले वो आपको जैवन्त कर देगा कई बार हम उसे बहुत कुछ मांगते है But I teach people Look for the compassion of God Don't be over smart बुद्धिमान मत बने परमेश्व के सामने गमंडी ना बने परमेश्व को ये प्रकतीत ना कराई ये प्रकत ना कराई कि आप बहुत शांदार विखती है आप बहुत महान विखती है याद रखिए अगर आप परमेश्व के तरस को प्राप्ट करना चाहते है केवल एक ही मार्ग है जब येश्वमसी ने कहा मार्ग में हूँ कई बार इस पर बहस होती है बड़े-बड़े तियोलोजियन और दूसरे धर्मशास्त्री इस पर बहस करते हैं कि येश्व मसी एक मात्र मार्ग कैसे हो सकता है Why Jesus is the only way Listen to what the word of God says परमिश्य कवचिन क्या कहता है सुन लिजिए मार्ग का मतलब ये कोई पत्थर की सड़क नहीं है मार्ग का मतलब ये कोई रास्ता नहीं है जिस पर हमने लखडी बिछा दियो मार्ग है परमिश्य का तरस Do you have the compassion of God? अगर आप अपने पापों को शमा मांग लेंगे परमिश्य तरस से बर जाएगा अगर आप उसके सामने घुटने टिकाएगे तो परमिश्य तरस से बर जाएगा इस कोड़ी ने कहा प्रबू मुझ पर दया कीजिए एक ही मार्ग है जिब आप घुटने टिका देते हैं परमिश्य दयालू परमिश्य अपने तरस को आपके उपर उंडेल देता है और आप बच जाते है जब यह इश्य मसी कहते है मैं मार्ग हूँ वो बिल्कुल सही कह रहा है क्योंकि उसके तरस में जीवन है जब यह जवान लड़का अपने पिता के पास में आया आप जानते हैं इसने क्या कहा इसने कहा पिता जी मैंने आपके विरोध में और स्वर्ग के परमिश्य के विरोध में पाप किया है पाइबिल कहते हैं उसके पिता का हिर्दे तरस से बर गया बचने का कोई दूसरा तरीका नहीं था जिसके पास तरस नहीं है उसके पास जीवन नहीं होगा अब कहानी पढ़ते हैं नेक यातरी की सामरी यातरी की वो मार्ग में था उसे डाकू ने लूट लिया उसे घायल किया याजाक और लेवी उसे देखकर चले गई लेकिन एक सामरी यात्री वहाँ पर था वचिन कहता है उस ने उस गायल विक्ति को देखकर उस पर तरस खाया और उसका प्राण बच गया एक ही तरीका था तरस जब तक तया नहीं है तरस नहीं है तब तक आप उस जीवन को कभी नहीं प्राप्त कर पाएंगे मैं अपने जीवन के एक सची कहानी आपको बताता हूँ मैं एक मिठाई की दुकान में था स्वीट शॉप एक बड़ी शांदार मिठाई की दुकान जिसके अंदर लोग मिठाईयां खरीद रहते हैं महिंगी महिंगी मिठाईयां और बहार कुछ गरीब बच्चे खेल रहे थे उस मिठाई दुकान के आज पास जाते हैं वो लोगों से वो मिठाईयां मांग रहे थे मैं उस मिठाई की दुकान में था और मैंने देखा कि एक बच्चा छोटा बच्चा जिसके शरीर जिसका गंदा था जिसके पैरों में चपल नहीं थी और वो काच्च में से ऐसे मिठाई को देख रहा था इस तरह से अंधेरे में ऐसा बना के मिठाईयों को देख रहा था और मैं दुकान के अंदर उससे देख रहा था कि वो मिठाईयां देख रहा है मैं उसे देख रहा हूँ वो मिठाईयां देख रहा है मैंने उसे इशारा किया अंदर आओ उसे विश्वास नहीं हुआ He could not believe उसने पीछे मुड़कर देखा कि क्या ये किसी और विक्ती के लिए निमंतर्ण है इशारा है या मेरे लिए मैंने का भाई तुम्हें ही बिला रहा हूँ चल दिया हो जैसे उसने आने का पुर्यास किया The moment he started enter वहाँ पर जो गार्ड खड़ा था दुकानदार खड़ा था जो मैं कह सकता हूँ की सिक्यूरिटी गार्ड खड़ा था उसने उस बच्चे को धकेल दिया पुश कर दिया कहा जा रहे हो निकलो याँ से भागो याँ से और छोटा बच्चा वही दर्वाजे पर खड़ा रह गया कुछ झनी कर सकता था क्योंकि दर्वाजे पर कौन खड़ा है एक गार्ड खड़ा। वर्दी में है, उसके आप में डंडा है और वो उस घरीब, कमजोर बच्चे को दुकान के अंदर नहीं आने दे रहा है अब दुकान के अंदर मैं हूँ, बच्चा बाहर है और दर्वाजे पर वो सिक्यूरिटी गाड है तीन लोग इस कहानी में है मैंने जब इस परश्टीती को देखा, मैं आगे बढ़ा, मैंने दर्वाजा खोला, उस बच्चे का हाथ पकड़ा और उससे अंदर ले आया गाड ने मुझे देखा, और कुछ नहीं का Not a single word उससे मुझे देखा, और साइड मेहट गया, कि मैं उस बच्चे को दुकान के अंदर ले जा रहा हूँ मैंने उसे सोफे पर बैठाया, उसके लिए मिठाई खरी दी, मुझे आज तक याद है उसने का, मैं एक लसी भी पिऊँगा, आप लसी जानते? उससे का, मैं एक लसी भी पिऊँगा, मैंने का, एक लसी भी पियो और मैं वहीं बैठकर लसी पीने लगा, और वो भी वहाँ लसी पीने लगा, और तरत हो गया और मैंने उसके लिए कुछ मिठाईयां करी दी, और कहा कि जाओ, अपने घर भी ले जाओ मेरे प्रियों जब मैं दुकान से बाहर निकला फवितरात नमस से बात करने लगा गरीब कमजोर लड़का एक पापी विक्ती जिसकी हालत कमजोर है और वो गार्ड जो वर्दी में है वो लौ है, नियम है कानून है तुम बुरे हो, जूटे हो पापी हो, कमजोर हो दुस्ठ हो कानून आपके उपर दोश लगाता है आप कमजोर है और आप परमेश्य के राच में नहीं पहुंच सकते वहाँ एक अडचन है और वो अडचन है कानून नियम, लौ तब इसका केवल एक ही रास्ता है कि आप परमेश्य के राच में पहुंच जाएं तो वो बहर आएं, आपका हाथ पकड़ें और आपको अंदर ले जाएं, हालिलूया There's only one way You cannot enter But God can come out लेगर आप जानते हैं परमेश्य कब दया से या तरस से भरेगा When you are broken When you have tears जब आपकी आखों में आस हुआ हैं आप कमजोर हैं और आप अपने गुटने टिकाएं और बड़ी इच्छार, बड़े गहरे मन से परमेश्य के उद्धार के कारियों को समझने की कोशिश करें आप समझने हैं प्रभू, वो उद्धार मुझे चाहिए I need that salvation I really need that salvation मुझे आपकी संगेती चाहिए प्रभू मैं बाहर गर्मी में खड़ा हूँ मर रहा हूँ, भूका हूँ I need you Will you please help me बहुत लोग बहाँ पर गूम रहे थे बहुत लोग गूम रहे थे लेकिन मिठाई किसको मिली जो सही position में खड़ा था तैयार था जो इदर उदर घूम रहे थे उन्हें कुछ नहीं मिला lot of people in the world संसार में लोग इदर घूम रहे हैं मस्ती कर रहे हैं लेकिन याद रखे अगर आप सच्य हिर्दे से उस परमेश्य को ढूनेंगे तो परमेश्य का वचन हमें सिखाता है इन्हों परमेश्य का वचन हमें सिखाता है कि उसने स्वर्ग से मनुष्यों पर दृष्टी की बजन सहीता 14 book of psalm chapter 14 verse 2 पढ़ लीजे बजन सहीता 14 उसका दूसरा धाय पढ़िए परमेश्य के स्वर्ग में परमेश्य की से स्वर्ग स्वर्ग में से पोरी पर चीण जापान अमरीका भारत इंगलेंड पॉलेंड स्वीडेंड शीलंका जपान सब पर दृष्टी की और आगे क्या लिखाए कि देखे कि कोई बद्दिमान कोई परमेश्वर का खोजी है या नहीं जितने लोग उसे खोज रहे है उसे वो मिल रहा है जितने लोग उसे ढूंड रहे उनको मिल रहे स्वाग से परमेश्वर ने तर्षिटी की एक गुद्धिमाद मिल जाए तो मैं उसको मिल जाओंगा अगर आप परमेश्वर को ढूंड रहे तो आप परमेश्वर को प्राप्त कर लेंगे आप जानते क्यों? क्योंकि ये परमेश्वर चाहता है कि आप उसके तरस को उसके पुत्र को प्राप्त करें ये किवल आपकी इच्छा नहीं है, लेकिन ये परमेश्वर की इच्छा है, कि लोग मुझे ढूंडें और पाएं, और आप याद रखिये, जब मैं संदेश को विराम देना चाहता हूँ, जब उसने बड़ी भीड को देखा, तो उसको लोगों पता है, तरस आया, हलेलुया, ये देखिये, प्रतापी परमेश्वर, सामर्थी परमेश्वर, बड़ी भीड को देखका तरस से भर रहा है, wholly याद रखियेगा, उसका तरस वही ठेरेगा, जो उसे प्राप्त करना चाहता है, उसका तरस उसी को मिलेगा, जो आगे बढ़कर उस कोडी कि समान अपने घुटने टेके और कहे कि प्रभू लॉर्ड आई नीड एट कमपेशन प्रभू मुझे आप क्या विश्कता है बारिश हो रही है प्रकाश हो रहा है लेकिन अगर आप अपने आपको दर्वाजे में बंद कर लें एक कमरे में बंद कर लें ये सूरी का आपको शक्ति देगा उर्जा देगा अज बहुत से लोग कहते हैं हमारे जीवन में परमिश्य का कोई काम नहीं हो रहा हम प्रत्ना कर रहे हमारे जीवन में परमिश्य का काम नहीं हो रहा कि आपने इस जवान लड़के के समान प्रभू से कहा कि प्रभू मैं उठकर आपके पास आना चाहता हूं। Bible प्रियों जब मैं अपने संदेश को समाप्त करना चाहता हूं। आपको तरस का एक बहुत सामर्ती उधारण दोंगा और आपके लिए प्रात्ना करूंगा। What is compassion and what compassion can do? Let me explain you. तरस क्या है और यह तरस क्या कर सकता है इसका मैं आपको उधारण देना चाहता हूं। आपने लकडी के क्रूस को देखा हूं। हजारों सालों से यह लकडी, यह क्रूस लोगों के लिए मृत्यू का सादन था। इस पर बड़े-बड़े अपरादियों को लटका कर मार दिया जाता था। Cross was a sign of death and pain and suffering। लोग क्रूस को देखते और डर के भाग जाते। कोई क्रूस को छूना नहीं चाता, कोई क्रूस के पास नहीं आना चाता। लोग दूर से क्रूस को देखते और बाग जाते। A sign of death, a sign of pain and suffering। मृत्यू, भीड़ा, दर्द और अर अप्मान का चिनत है। ना जाने इस क्रूस ने कितने लोगों के पुराण ले लिये होंगे। कितने लोग इस क्रूस पर चड़कर मर गए होंगे। Thousands of people in Romans time। लेकिन एक दिन, यह क्रूस तयालू प्रभू येश्यू मसी के हाथों में आ गया। तयालू प्रभू येश्यू मसी, a God who is having compassion in his heart। Bible कहती है, कि जैसे येश्यू ने इस कोड़ी को चुआ, उसका कोड़ खत्म हो गया। ठीक इसी तरह, येश्यू मसी ने कुरूस को चुआ, he touched, they become one। और कुरूस का इत्यास बदल गया। अब कोई कुरूस से डरता नहीं। अब कुरूस को देखकर कोई भागता नहीं। अब लोग नहीं कहते हैं कि ये मृत्यू का और पीड़ा का और मृत्यू का चिन है। अब लोग उसे शान्ती का चिन कहते हैं। उसे प्रेम का चिन्द कहते हैं it's no more sign of death, pain and suffering it's a sign of love, hope and compassion and future अगर ये शुमसी इस लकडी के जीवन को बदल सकता है तो समझे आपका जीवन कितना ही काला क्यो रहा हूँ आपका इध्यास कितना ही कड़बर से बरा क्यो रहा हूँ if you have the son of God you will have life you will have testimony अगर आपके पास परविष्य का पुत्र येशु है आपके पास एक जीवन है और उस जीवन में गवाई है और उस गवाई में एक आशा है आपके लिए परविष्य है उसने स्वर्ग को छोड़ा मनुश्य बने है तकि आप जो पापी मनुश्य है उपर में शुकी संतान बन जाए प्रव के बहांदास सादू सुंदर सिंग जी ने कहा था जीजस डाइड पर यू यू लिव पर हिम ये शु मसी तुम्हारे लिए लिए गया तुम उसके लिए जीओ मेरे प्रियों आज का संदेश यही है जिसके पास परमेश्य का तरस है उसके पास जीवन है और जिसके पास परमेश्य का पुत्र प्रभी येश्यू वो कमपैशन वो तरस नहीं है उसके पास जीवन नहीं है मेरी यही प्रात्ना है इस मच्च के माद्दम से कि आपके पास परमेश्य का पुत्र हो आपके पास वो दया, वो तरस, वो भविश्यू चितने लोग यहां बειठे हैं, आप सब आस्मान में उठाये जाएए जिसके पास उसका पुत्र होगा, वो आस्मान में उठाया जाएगा जिसके पास उसका थरस होगा, वो खीच लिया जाएगा, स्वर्दूत उसको उठा लेंगे जिस तरह यहूदियों के दर्वाजे पर वो चिन लगा था मिरत्यू के फुरिष्ट आई उन्होंने देखा अच्छा ये प्रभू का चिन है चलो आगे बढ़ो इन्हें छोड़ दो जिनके पास चिन नहीं था वो मर गए ठीक इसी तरह जिसके पास परमेश्यर का पुत्र येश्यू होगा उपच जाएगा वो हवा में उठाया जाएगा हम सब सदा के लिए जियेगे